हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं चैनल Campus News. दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग के सेकेंड सेमेस्टर के Assignment बेस्ड एवोल्यूशन के जो है ADMIT CARD और क्वेश्चन पेपर जो है रिलीज़ कर दिए गए हैं। तो आज हम इसी के ऊपर में चर्चा करेंगे कि कैसे आखिर आप जो है अपना ADMIT CARD डाउनलोड करेंगे, साथ में जो है कैसे क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करेंगे। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके All का बटन दबा लीजिएगा ताकि DUSOL से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे चैनल पर आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, SOL के ऑफिशियल वेबसाइट जो कि S O L dot U dot A C dot in है, इस पे आएँगे तो आपको जो है यहाँ पे दिख रहा होगा सबसे ऊपर में U G A B E admission ticket, जिसे हम हॉल टिकट भी कहते हैं। तो यही जो है ADMIT CARD और हॉल टिकट आपका है। तो यहाँ से आपको जो है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है इस तरह से जो है पोर्टल खुलेगा आपके सामने, जिसमें आपको SOL रोल नंबर और बारकोड जो कि आपके आई कार्ड और फीस स्लिप पे होगा वहाँ से डालना है। उसके बाद जो कैप्चर यहाँ पे दिख रहा होगा फोर प्लस फाइव, तो जितना भी हुआ आपका जो है अलग आ रहा होगा, तो उसके हिसाब से यहाँ पे जो है फिलअप कर लेना है और फिर जो है लॉगिन कर लेना है। जब आप लॉगिन करेंगे तो आपका ADMIT CARD जो है सामने दिखेगा और फिर वहाँ से आप जो है डाउनलोड कर सकते हो। तो इसी तरीके से जो है आपको अपना ADMIT CARD डाउनलोड करना है। बाकी जो है क्वेश्चन पेपर जो है यहाँ पे देख सकते हैं, नीचे जो है क्वेश्चन पेपर भी जो है, अ, रिलीज़ कर दिया गया है, U G A B E question paper C B C S mode semester second. तो यहाँ से आप जो है डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो सभी कोर्सेज का जो है अलग अलग जो है ये ASSIGNMENT का जो है, अ, क्वेश्चन पेपर दिया हुआ है, तो यहाँ से आप जो है डाउनलोड कर सकते हो। तो सबसे पहले हम बीए प्रोग्राम का जो है डाउनलोड कर लेते हैं, आखिर देखते हैं कि इसमें क्या-क्या दिया हुआ है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं, अ, पेपर टाइप ए ई सी सी, यानी कि ए ई सी सी का सबसे ऊपर में है, फिर जो है डिसिप्लिन का है, फिर जो है पेपर टाइप इंग्लिश का है, paper type in lieu of meal का है, फिर जो है पेपर टाइप मील। तो जो भी सब्जेक्ट है अपने हिसाब से जो है देखें और उसी हिसाब से जो है आप डाउनलोड करें। और पहले जो है आपको ADMIT CARD जो है डाउनलोड कर लेना है, क्योंकि उसी के बेस पे जो है आपको ये जो है ASSIGNMENT का क्वेश्चन पेपर जो है डाउनलोड करना है। जो सब्जेक्ट जो है आपके ADMIT CARD में होगा उसी का जो है आपको ASSIGNMENT देना है, बाकी किसी का और का जो है नहीं देना है। और वही जो है आपका सब्जेक्ट जो है, अ, होने वाला है सेकेंड सेमेस्टर में। तो जो भी छात्र जो है रजिस्ट्रेशन के समय में गलत चूज कर लिया था तो उनका जो है चेंज कर दिया जाएगा और उसी को जो है अब जो ADMIT CARD में शो हो रहा होगा वही जो है आपका सब्जेक्ट रहने वाला है। तो हम जो है यहाँ से अब जो है क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे जो है अलग-अलग कोर्सेज का जो है इंग्लिश जो भी हो आपका ए बी सी या फिर जो है हिंदी हो, उसका जो है यहाँ पे दे दिया गया है। तो यहाँ से आप जो है डाउनलोड कर सकते हो। तो जो भी आपका जो है लैंग्वेज में जो भी है इंग्लिश है, ए बी सी या फिर हिंदी है, तो वहाँ से आप जो है डाउनलोड कर। तो यहाँ पे जो है बी ए प्रोग्राम का जो है हम इंग्लिश ए का जो है ए ई सी सी का जो है क्वेश्चन पेपर जो है डाउनलोड करके आपको मैं बता देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे व्यू डाउनलोड पे जो है क्लिक करना है और यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है डाउनलोड होके जो है आ चुका है। और यहाँ पे जो है टोटल जो है सौ नंबर का जो है ये क्वेश्चन है और टोटल जो है चार क्वेश्चन जो है इसमें पूछा गया है और इसमें जो है आपको टोटल जो है दो क्वेश्चन जो है करने होंगे। तो इसी तरीके से जो है सभी सब्जेक्ट में आपको जो है दो ही क्वेश्चन करने हैं। टोटल चार जो है पूछा जा रहा है आपसे, लेकिन आपको जो है इसमें से दो ही क्वेश्चन जो है करना। तो आप जो है अच्छे से करिएगा और इसमें जो है टोटल आप जो है कम से कम दो क्वेश्चन का जो आंसर है वो पंद्रह से सोलह पेज में ज़रूर मिनिमम जो है दीजिएगा। आप, आप जो है ज़्यादा भी लिख सकते हैं, लेकिन अगर वर्ड लिमिट जो है इसमें दिया हुआ है, जैसे यहाँ पे 500 वर्ड लिखा हुआ है, तो 500 वर्ड जो है कम से कम आप जो है 15-20 पेज में ज़रूर लिखिएगा, तभी जो है आपको अच्छा नंबर मिलेगा। क्योंकि अगर आप ठीक से नहीं लिखते हैं, कम लिखते हैं, तो आपको जो है बहुत ही कम नंबर मिलेगा। तो इसका जो है ध्यान रखना है, आपको अच्छे से लिखना है। बाकी और भी जो भी सब्जेक्ट है यहाँ पे, अगर आपका हिंदी है, उर्दू है या फिर कोई और भी लैंग्वेज है, जैसे इन्वायरमेंटल साइंस का भी जो है यहाँ पे हम डाउनलोड कर लेते हैं और देखते हैं कि आखिर इसमें जो है क्या कहा गया है, कितना वर्ड में लिखना है। तो इसमें भी देख सकते हैं यहाँ पे जो है चार टोटल क्वेश्चन दिया गया है, जिसमें से आपको जो है दो करना है कोई भी, तो कोई भी जो है कर सकते हो। इसमें जो है वर्ड लिमिट जो है नहीं दिया हुआ है। तो इसमें जो है अब आपको करना यही है कि आपको जो है इसको जो है कम से कम जो है वही जो है 20 पेज, 15 से 20 पेज के आसपास जो है आप मिनिमम लिखें ही लिखें, क्योंकि इससे कम लिखेंगे तो आपको या तो फेल कर दिया जाएगा या फिर जो है बहुत ही कम नंबर दिया जाएगा। तो इसलिए जो है अच्छा नंबर लाने के लिए आपको जो है ज़्यादा से ज़्यादा लिखना होगा। तो इसलिए जो है अगर ये 100 नंबर का है, दो क्वेश्चन आपको जो है 100 नंबर में करना होगा, तो कम से कम जो है 15 से 20 पेज में ज़रूर लिखें। इससे ज़्यादा भी लिख सकते हैं, लेकिन इससे कम ना लिखें, क्योंकि आपको जो है कम नंबर मिलेगा। तो ध्यान रखिएगा। बाकी अब जो हम दूसरे सब्जेक्ट पे चलते हैं और उसका जो है क्वेश्चन पेपर जो है हम डाउनलोड कर लेते हैं। और इसमें जो है बीए ऑनर्स इंग्लिश का जो है अब हम डाउनलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो है हम ए ई का ही डाउनलोड कर लेते हैं और इसका भी जो है सेम ही प्रोसेस होगा, वैसे ही लिखना है आपको जैसे इसमें दिया हुआ है सौ नंबर। तो इसमें भी जो है टोटल आपको दो क्वेश्चन का आंसर देना है, कोई भी आप जो है आंसर दे सकते हो कोई भी दो क्वेश्चन का। और इसमें जो है 500 वर्ड लिमिट जो है दिया हुआ है, तो 500 वर्ड लिमिट में ही आपको जो है देना है, उससे ज़्यादा आपको जो है नहीं लिखना है, उससे कम जो है आप लिख सकते हो, लेकिन 500 वर्ड लिमिट में जो है ज़रूर दें ताकि आपको जो है अच्छा नंबर मिल पाए और अच्छे से साफ़ सुथरे राइटिंग में जो है इसको लिखें। तो इसको जो है ध्यान रखिएगा। बाकी अब जो है हम नीचे आते हैं और अब जो है बीए ऑनर्स इंग्लिश का जो है हिंदी सब्जेक्ट का जो है हम क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करते हैं और इसमें देखते हैं कि इसमें क्या कहा गया है। तो ये देख सकते हैं, ये इंग्लिश ऑनर्स का जो है सेकेंड सेमेस्टर का है। इसमें भी जो है दो क्वेश्चन का आपको आंसर देना है और इसमें जो है कि कोई भी लिमिट नहीं है, इसमें आप जितना भी लिख सकते हो लिख सक लिखना, लेकिन कम से कम जो है पंद्रह से बीस पेज में मिनिमम जो है इतना पेज ज़रूर लिखें, क्योंकि 50-50 का नंबर का जो है आपका क्वेश्चन है, तो आंसर भी उसी हिसाब से जो है आपको लिखना है। तो ध्यान रखिएगा, अच्छे से लिखिएगा।
इसी तरीके से जो है सारा सब्जेक्ट का जो है आपको लिखना है और ये जो क्वेश्चन है आपको सिर्फ जो है दो एक सब्जेक्ट का जो है दो का आंसर देना है और अलग-अलग क्वेश्चन जब आप बना लेंगे, यानी कि सभी का जो है आंसर लिख लेंगे, तो उसके बाद जो है आपको PDF बनाना है स्कैन करके और PDF बना के आपको जो है वापस जो है पोर्टल यहीं पे जो है रिलीज़ किया जाएगा, तो वहीं पे आपको जो है वापस अपलोड करना होगा। तो इसका जो है ध्यान रखना है और सभी का जो है अलग-अलग अपलोड करना होगा, जो कि गाइडलाइंस भी दिया हुआ था, तो उसमें जो है आप देख सकते हो। बाकी अब जो है हम पोल साइंस का जो है डाउनलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पे भी देख सकते हो paper type A E C C core G E general elective. तो यहाँ पे भी जो है हम ए ई सी सी का डाउनलोड करते हैं, उसके बाद दूसरे पे हम चलेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो ई सी सी में जो है आपको जो है वर्ड लिमिट दिया हुआ है, बाकी जो है दूसरे में नहीं दिया हुआ है। तो ए ई सी सी में जो है आपको 500 वर्ड में जो है, यानी कि ये इंग्लिश सब्जेक्ट का जो है क्वेश्चन है, तो इसको जो है 500 वर्ड में आपको जो है लिखना है दो क्वेश्चन का आंसर, यानी कि 500 वर्ड में एक क्वेश्चन का आंसर, दूसरे में भी जो है 500 वर्ड का। तो मिनिमम जो है आप 15 पेज के आसपास जो है दोनों क्वेश्चन का आंसर लिखें, यानी कि दोनों मिला के जो है 15 पेज मिनिमम जो है ज़रूर लिखें, क्योंकि उतना कम जो है आप ज़्यादा लिखेंगे तो आपको जो है अच्छा नंबर मिला, कम लिखते हैं तो आपको जो है नहीं मिलता है, तो ध्यान रखिएगा। बाकी अब जो है हम पॉलिटिकल साइंस का हिंदी का जो है डाउनलोड कर लेते हैं। आखिर इसमें देखते हैं कि वर्ड लिमिट दिया हुआ है या फिर नहीं दिया हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो है वर्ड लिमिट नहीं दिया है। इसमें जो है आपको दो क्वेश्चन के आंसर देने हैं। आप कोई भी दो क्वेश्चन जिसमें आपको लगे कि आप जो है अच्छा लिख सकते हो, आपको जो है उसका आंसर मिल जाए, तो वही क्वेश्चन जो है आप लिखें और उसका नंबर ज़रूर डाल दीजिएगा। और आपको जो है हर एक सेट पे जो है पेज कितना लिख पाएंगे ये जो है आपको पता रहेगा और चेक करते समय में जो है पता रहेगा। साथ में गाइडलाइंस में भी जो है यही कहा गया है। बाकी आप जो है ब्लू या ब्लैक पेन का जो है यूज कर सकते हैं अपना आंसर लिखने के लिए, तो इसका जो है ध्यान रखिएगा। दोनों में से एक ही पेन आपको कोई भी जो है यूज करना है। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है इन्वायरमेंटल साइंस का ईवीएस का जो है पोल साइंस ऑनर्स का सेकंड सेमेस्टर का पेपर है। इसमें भी जो है वर्ड लिमिट नहीं है, तो आप अपने हिसाब से जो है मिनिमम 15 से 20 पेज में दोनों क्वेश्चन का जो है आंसर ज़रूर लिखें। बाकी इससे ज़्यादा भी जो है आप लिख सकते हैं। तो पर्यावरण यानी कि इन्वायरमेंटल पे है तो आप जो है इसको खुद से भी जो है बना बना के लिख सकते हो। बाकी गूगल की मदद ले सकते हो, आपके पास बुक है, आपने इस पर पढ़ा है तो उससे खुद से भी जो है अच्छे से जो है लिख सकते हो और आपको जो है पूरा का पूरा नंबर जो है इसमें मिलने का जो है चांस रहता है। तो आप अच्छे से साफ़ सुथरे राइटिंग में जो है आसानी से लिखिएगा। आपके पास में लगभग एक हफ्ता का जो है समय है, तो आप जो है अच्छे से लिख सकते हो, तो इसका जो है ध्यान रखिएगा। अब जो है हम पीछे आते हैं और पीछे जो है बी कॉम ऑनर्स का जो है क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करते हैं और इसमें देखते हैं कि इसमें जो है क्या-क्या वर्ड लिमिट है, किस तरीके से जो है लिखना है, क्या बताया गया है। तो इसमें भी जो है सेम प्रोसेस है, आपको दो क्वेश्चन का आंसर देना है और आपको जो है इसमें में ये जो है 500 वर्ड में जो है सभी का जो है आंसर लिखना है दोनों क्वेश्चन का, यानी कि एक का 500 दूसरे का भी जो है 500 में लिखना है। तो ध्यान रखिएगा, आप अच्छे से लिखिएगा और साफ़ सुथरी राइटिंग में लिखिएगा ताकि जब टीचर चेक करते रहें तो उन्हें जो है दिक्कत ना हो और इस कारण से आपको जो है पूरा का पूरा जो है नंबर मिल जाता है, क्योंकि कई बार जो है छात्र ठीक से नहीं लिखते हैं और वो जैसे तैसे जल्दी में लिख देते हैं, इसके कारण उन्हें जो है नंबर ठीक से नहीं मिल पाता है। तो आपके पास में जो है लगभग एक हफ्ते से ज़्यादा समय है, तो आप अच्छे से लिखिएगा। अभी जो है बारह तारीख है आज और आप जो को जो है पहला पेपर जो जमा करना है वो अट्ठारह तारीख को जमा करना है। तो आपके पास में जो है एक हफ्ते से ज़्यादातर ज़्यादा समय है, तो अच्छे से जो है आप आराम से लिखिएगा और अच्छे से साफ़ सुथरे राइटिंग से जो है ए फोर साइज़ के सीट पे ही लिखिएगा और अच्छे से जो है पीडीएफ बना के उसको जो है अपलोड करिएगा। तो ध्यान रखिएगा, इसी तरह को करना है। ईवीएस में भी जो है, इसमें भी जो है कोई वर्ड लिमिट जो है उम्मीद किया जा रहा है नहीं दिया होगा। यहाँ पे देख सकते हैं वर्ड लिमिट नहीं है, तो इसको जो है कम से कम आपको जो है छः सात पेज में ज़रूर लिखें दोनों क्वेश्चन का आंसर, यानी कि एक क्वेश्चन का छः सात पेज में, फिर जो है दूसरे का भी जो है छः सात पेज में, तभी जो है आप अच्छे से लिख पाएंगे। और इन्वायरमेंटल में जो है लगभग सभी छात्रों का जो है एक ही तरीके से जो है सभी कोर्सेज में पूछा गया है, तो आप जो है अपने दोस्त का हेल्प भी ले सकते हो। अगर कोई दोस्त है आपका जो सेम कोर्सेज में है, उनका भी ईवीएस है, तो उनसे जो है आप हेल्प ले सकते हो एक दूसरे का और अच्छे से जो है ज़रूर लिखें। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं कोर में भी जो है इसी तरीके से जो है पूछा गया होगा, तो इसका भी जो है एक बार हम डाउनलोड कर लेते हैं और देखते हैं कि कोर में जो है किस तरीके से बोला गया लिखने को। तो दोस्तों यहाँ पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी जो है दो क्वेश्चन का ही आंसर आपको देना है और इसमें भी जो है आपको लिखना है जो क्वेश्चन पूछा गया है उसी के हिसाब से। और इसमें जो है वर्ड लिमिट के हिसाब से आपको नहीं लिखना है, चूँकि कॉमर्स का है तो इसमें आपको जो है आंसर लिखना है सही सही, जो भी आपका जो है आंसर है उसी हिसाब से लिखना है। इसमें जो है आपको वर्ड लिमिट में जो है ज़रूर नहीं है कि आपको जो है पंद्रह पेज लिखना ही है, आप जो है अपने हिसाब से लिखें, सही आंसर लिखें, तभी जो है आपको पूरा नंबर और अच्छा नंबर मिलेगा। तो ध्यान रखिएगा। बाकी इसी तरीके से जो है आप देख सकते हैं कॉर्पोरेट लॉ में भी जो है सेम ही प्रोसेस होगा, तो इसको भी जो हम एक बार डाउनलोड कर लेते हैं और देखते हैं कि आखिर वर्ड लिमिट है कि नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे भी देख सकते हैं वर्ड लिमिट नहीं है, आपको दो ही क्वेश्चन का जो है आंसर देना है। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से जो है देख लें और उसके हिसाब से ही लिखें। बाकी आप जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों में से कोई भी मीडियम में दे सकते हैं, आप अगर जो भी चाहें तो उसका ध्यान रखना है। लेकिन अगर आप इंग्लिश या हिंदी मीडियम में से कोई भी एक पेपर जो है हिंदी में देते हैं या फिर इंग्लिश में देते हैं तो सारा पेपर जो है उसी में देना होगा आपको, तो ध्यान रखिएगा। बाकी अब जो है हम बीकॉम प्रोग्राम पे चलते हैं और इसका क्वेश्चन पेपर जो है डाउनलोड कर लेते हैं और इसमें देखते हैं कि आखिर इसका जो है क्या प्रोसेस है, किस तरीके से जो है इनको करना है।
तो दोस्तों यहाँ पे भी देख सकते हैं ये जो है बीकॉम प्रोग्राम के जो है सेकेंड सेमेस्टर का इंग्लिश ए का जो है एईसीसी का पेपर है। ये जो है दो क्वेश्चन का आपको आंसर देना है और 500 वर्ड लिमिट में जो है ये देना है दोनों क्वेश्चन का आंसर, यानी कि एक का जो है 500 में, दूसरे का भी जो है 500 में। आप चार चार जो क्वेश्चन पूछा गया उसमें से कोई का भी जो है आंसर दे सकते हो, जिसमें आपको जो है लग, लगता है कि आप अच्छे से लिख सकते हो, अच्छा जो है आपको है तो आप जो है उसमें लिख सकते हो। तो इसका जो है ध्यान रखिएगा, इसी तरीके से जो है आप लिखिएगा। बाकी यहाँ पे और भी कोर्सेज है, हिंदी का भी जो है सेम प्रोसेस होगा और इसमें जो है वर्ड लिमिट आपको जो है नहीं दिया होगा, जितना भी चाहे लिखना तो लिख सकते हो, लेकिन सही सही आंसर लिखिएगा। तो आपको जो है इस तरीके के जो क्वेश्चन होते हैं, इस तरीके के जो सवाल होते हैं, उसमें पूरा का पूरा नंबर मिलने का जो है आपको चांस रहता है। तो आप अच्छे से लिखिएगा, साफ़ सुथरे राइटिंग में लिखिएगा, तो ध्यान रखिएगा। बाकी ए ई सी सी का जो है हम इन्वायरमेंटल साइंस का जो है डाउनलोड कर लेते हैं और आखिर इसमें देखते हैं कि क्या है। इसमें भी देख सकते हैं दो क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन में से कोई भी आप जो है किसी का भी जो है आंसर लिख सकते हो अपने लैंग्वेज में, यानी कि अपने भाषा के हिसाब से। और उसके बाद जो है अच्छे से लिखिएगा और आप जो है गूगल का भी हेल्प ले सकते हैं, बाकी आप बुक का भी हेल्प ले सकते हैं। इसी तरीके से जो है सारा का आंसर आपको जो है लिखना है। बाकी यहाँ पे और भी देख सकते हैं, मिल का भी जो है एक बार हम डाउनलोड करते हैं और देखते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मिल का जो है अभी शो नहीं हो रहा है इसका क्वेश्चन, उम्मीद किया जा रहा है कि कल तक शो हो जाएगा और फिर जो है आप डाउनलोड कर पाएंगे। तो इसी तरीके से जो है आपको जो है अपना ASSIGNMENT बनाना है, अच्छे से साफ़ सुथरी राइटिंग में लिखना है। कम से कम जो है अगर आपको वर्ड लिमिट नहीं बोला जा रहा है तो आप जो है एक सब्जेक्ट में जो है कम से कम चौदह से पंद्रह पेज जो है ज़रूर लिखिए ताकि आपको अच्छा नंबर मिल पाए। बाकी साफ़ सुथरे लिखिएगा और आपको जो है उसके बाद स्कैन करके वापस जो है PDF बनाना होगा और उसके बाद जो है जो पोर्टल रिलीज़ किया जाएगा उसी पोर्टल पे जाके आपको जो है वापस अपलोड करना होगा। तो उम्मीद है कि आपको जो है पता चल गया। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और चैनल पे नए हैं चैनल को भी SUBSCRIBE जरूर कर लीजिएगा ताकि इसी तरह से और वीडियो हमारे इस चैनल पे आपको मिलता रहे। साथ में जो है हमारा एक Telegram ग्रुप है जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, तो वहाँ पे जाके वो जो है ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि LATEST UPDATES से सारा जानकारी जो है हम आप जो उस पर अपलोड करते रहते हैं तो उसकी जानकारी आपको जो है मिलता रहे। बाकी शुक्रिया, धन्यवाद।